Good morning children. How are you all? Today I am going to start your new chapter, fresh chapter, chapter number 8, Reaching Grandmother's House. यानी कि अब ओमाना कहाँ पहुँचती है? अपने दादी माँ के घर पहुँचती है। तो ये चैप्टर जो है वो ये, ये कंटिन्यूड पोर्शन है आपका चैप्टर नंबर सिक्स का, सिक्स टू सेवन का और सेवन टू एट, यानी कि ये तीनों चैप्टर्स आपस में लिंक्ड है। आपने स्टार्टिंग का पोर्शन सिक्स में पढ़ा, फिर मिडिल का पोर्शन आपने चैप्टर नंबर सेवन में पढ़ा, और चैप्टर नंबर सेवन में आपने पढ़ा क्या कि ओमाना वलियामा के घर पहुँच चुकी है कोटायाम स्टेशन में। अब आपको इस चैप्टर को में आगे की स्टोरी के बारे में पढ़ना है। Time is eleven thirty and it is seventeen May night, यानी कि सत्रह मई की रात की बात हो रही है। After long train journey we reach Kottayam in the night, यानी कि इतने लंबे सफ़र के बाद हम लोग कोटायाम पहुँचे। Valiyamma's house was not far from the station and we had to take two auto rickshaw to get there. यानी कि ओमाना कह रही है कि वलियामा का घर जो था वो काफ़ी दूरी पे नहीं था, तो हमने दो ऑटो रिक्शा लिया जिस पे हम लोग वलियामा के घर पहुँचे। By then I was very sleepy and did not even wait to eat anything, यानी कि मुझे नींद नहीं आ रही थी, लेकिन आ, मुझे क्या कर रहा था, मुझे खाने के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ रहा था। I took a bath and slept, मैंने क्या किया, आ, मैंने नहाया और सो गई मैं। I thought I had just fallen asleep when Amma woke me again, मैं सो जा गई और तब मेरी अम्मा आई मुझे जगाने के लिए कि we got ready, हम लोग तैयार हो चुके हैं। Took our luggage and went to the bus stand, यानी कि हम लोग तैयार हो चुके हैं, चलो बस स्टैंड चलते हैं। Valiyamma's family also came with us, यानी कि वलियामा के परिवार के भी लोग हमारे साथ आए। We were ten people and had a lot of luggage too, यानी कि हम लोग टोटल दस लोग थे और हमारे पास लगेज भी, सामान भी काफ़ी ज़्यादा था। Moving to the next page, here it is next page. The bus conductor came and Appa bought tickets for all of us. Bus conductor आता है और अप्पा ने हमारे लिए टिकट्स खरीदते हैं। आप भी बस में जब आप ट्रैवल करते हैं तो आपको भी कंडक्टर से टिकट लेना पड़ता है। We manage to get seats, हम लोग किसी तरह सीट ले करके बैठे। आप भी बस में जब ट्रैवल करते हैं, जो जनरल बस जो या जो गवर्नमेंट बस चलती है आपको रोड पे, तो उसमें आपको सीट्स का प्रॉब्लम हो जाता है। As it went along the bus got very crowded, यानी कि बस जैसे थोड़े दूर थोड़ी दूरी पे और चलती है तो बस में भीड़ बढ़ जाती है। People were sharing the seats, यानी कि लोग सीट्स शेयर करके बैठ रहे थे, यानी कि दो, जैसे आप लोग बैठते हैं तो दो से पीपल बैठे हुए तो तीसरे एडजस्ट करके बैठते हैं, इसी तरह लोग वहाँ पे शेयर करके बैठ रहे थे। We also had to share our seats, हम लोगों को भी अपना सीट शेयर करना पड़ा।
आफ्टर अ लॉन्ग राइड, यानी कि बस, अ, काफ़ी दूर चली। The bus reach the last stop, यानी कि बस अपने लास्ट स्टॉपेज पे पहुँच गई। I was happy to get off, मैं खुश थी कि अब मैं बस से उतर जाऊँगी। माई लेग्स वेर स्टिफ, यानी कि मेरा पैर अकड़ चुका था। I could hardly stand, मैं किसी तरह खड़े हो पा रही थी। I thought that we had finally reached Ammu Mama's village, यानी कि अब ये एकदम फाइनली हो चुका था कि अब लोग अम्मू मामा के घर पहुँच चुके हैं। But no, our travel had not ended yet, यानी कि हमारा सफ़र ख़त्म नहीं हुआ है। The bus had dropped us by the water side, यानी कि बस जो है हमें पानी के किनारे में रोक दिया है, ठीक है, उतार दिया उन लोगों को, बस पानी के किनारे में उतार दिया है। Look, Amma pointed across the water, अम्मा ने इशारा किया पानी की तरफ, देखो पानी की तरफ। That is where we have to go, यानी कि जहाँ हमें जाना है, यानी कि उन लोगों को पानी क्रॉस करके अपोजिट साइड में जाना है। But how will we get there, I wonder, लेकिन हम लोग वहाँ कैसे पहुँचेंगे, मैं ये सोच रही थी। Just then I saw a boat coming, यानी कि मैंने देखा कि वहाँ से एक बोट आ रही थी। There is the ferry and Amma said immediately a big crowd of people started getting off, यानी कि कह रहा है क्या कि उसमें अम्मा ने कहा क्या कि उसमें तो लगता है कि, कि मेला ही जैसे है, क्योंकि उसमें बहुत भीड़ थी और जैसे ही बोट आई तो भीड़, काफ़ी भीड़ उसमें से उतरने लगी। School children, men, women and all the other own packets and luggage, यानी कि, कि जो भी बच्चे थे, क्या करते, और भी जो बड़े लोग थे या बूढ़े थे जो भी, वो लोग क्या कर रहे थे, अपने सामान के साथ लेकर के उतर रहे थे। Amma explain that the ferry was used by people to cross the water and reach the other side, यानी कि अम्मा कह रही है कि ये फेरी आप जो बोट देख रहे हैं इसका, इसको फेरी के वहाँ कह रहे हैं, तो कह रहे हैं कि इसी बोट को यूज़ करके बच्चे एक साइड से दूसरे साइड जाते हैं, या जो भी लोग हैं जिनको जो काम है वो इसी फेरी को, बोट को यूज़ करके जाते हैं। As soon as the ferry got empty, यानी कि जैसे ये नाव खाली हो जाता है, the big rush started from our side, यानी कि जैसे नाव खाली हो जाती है तो जो नदी के किनारे जो लोग वेट कर रहे थे नाव में चढ़ने के लिए, वो लोग अपनी भीड़ को लेकर के नाव में चढ़ने के लिए तैयार रहते हैं। वो लोग भी काफ़ी तेज़ी में स्टार्ट कर देते हैं चलना। Everyone had to pay fare before getting on, यानी कि कह रहा है कि सभी लोगों को भाड़ा देना पड़ रहा था। ऑब्वियसली आप बोट में ट्रैवल कीजिए, शिप में ट्रैवल कीजिए, ट्रेन में ट्रैवल कीजिए, बस में ट्रैवल कीजिए, ऑटो रिक्शा में ट्रैवल कीजिए, you have to pay a fare, okay, आपको भाड़ा देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि everyone had to pay fare before getting on. Very soon the ferry was full, it started off again, यानी कि तुरंत में ये फेरी, ये नाव भर जाती है और उसके बाद ये चलना शुरू कर देती है।
I manage to get a place to stand along the railing. मैं किसी तरह आ, क्या कहते हैं रेलिंग के किनारे में, आप रेलिंग आप समझते हैं रेलिंग, जैसे आपने यहाँ पे बोट में देख रहे हैं, आपको मैं दिखाती हूँ यहाँ पिक्चर में देखिए, ये जो पोर्शन है ये रेलिंग का पोर्शन हो गया, ठीक है। तो कह रहा है कि, कि as soon as the ferry got empty, the big rush started from our side. Everyone had to pay fare before getting on. Uh, very soon the ferry was full. It started off again. I managed to get a place to stand along the railing, यानी कि मैंने किसी तरह इसी रेलिंग के किनारे जाके खड़ी हो गई। I saw the rippling of the still water as the ferry moved, यानी कि मैंने देखा कि रेलिंग के किनारे खड़े होने पे आपको दिखाई देगा कि पानी किस तरह मूव कर रहे हैं, किस तरह पानी में फव्वारा उठ रहा है। It was moving smoothly on the water, यानी कि नाव पानी में चल रही थी आराम से, धीरे धीरे धीरे। There was rows of coconut trees on the banks of the river, यानी कि नदी के किनारे नारियल का पेड़ था। एज वी मूव्ड स्विफ्टली, जैसे हम लोग धीरे धीरे मूव किए, I could see people fishing, washing, bathing and working along the banks. मैंने देखा कि लोग वहाँ पे मछली मार रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, नहा रहे हैं, एंड, uh, लोग क्या कह रहे हैं, वर्किंग अलोंग द बैंक्स, और जो जिनको नदी के किनारे जो काम है, जो जि-, जिस तरह के रोजगार करते हैं वो उस तरह का रोजगार वहाँ पे कर रहे हैं। My dear students, uh, this is enough for today, okay? In the next coming class, I will teach the next pages. Till then, uh, stay safe, stay home. Goodbye.